हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं station master K R Saini K R education पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, railway technician भर्ती 2024 की exam date भी आ चुकी है। दिसंबर में आपके एग्जाम शुरू होंगे। लगभग आपके पास में 60 दिन का समय है। तो इन 60 दिन में आपको क्या करना है, क्या नहीं करना, आप सब अपने अपने हिसाब से यहाँ पे बेहतर तरीके से सारी कुछ रणनीति अपनी बना रखे होंगे। लेकिन फिर भी दोस्तों, मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे आपको यहाँ पे कुछ हिंट देना चाहूँगा कि 60 दिन में आपको क्या कुछ करना चाहिए, कैसे आपको पढ़ना चाहिए, किन टॉपिक्स पर आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए, किस टाइप की बुक्स पढ़नी चाहिए, और साथ दोस्तों आपको pyq और प्रैक्टिस सेट पे कितना जो है मेहनत यहाँ पे करनी होगी। सारा कुछ इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है technician वाले भाई लोगों के लिए। तो यहाँ सारा कुछ अपन बात करेंगे, कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस चीज़ को छोड़ना है अपने को। और साथ दोस्तों इस एग्जाम के सिलेक्शन प्रोसेस सबसे ईजी है। technician भर्ती 2024 की जो सिलेक्शन प्रोसेस है सबसे ईजी है। इसमें नौकरी लेना सबसे आसान है और सबसे जल्दी अगर railway की भर्तियाँ जितनी भी चल रही है उनमें एग्जाम सबसे पहले अगर नौकरी मिलेगी तो वो technician वाले भाई लोगों को मिलेगी। इसका भी रीज़न ये है कि इसमें सिर्फ एक ही एग्जाम आपका होने वाला है। सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही ईजी है इसके अंदर दोस्तों, और सारा कुछ हम बात करेंगे। और कोशिश करो आप दोस्तों, मेहनत इतनी करो कि अगली जो दिवाली आ रही है वो दिवाली आप अपने खुद के पैसों से नहीं, नौकरी लग के जो है आप वो दिवाली मनाओ। तो इस हिसाब से आप मेहनत करो, पूरा जी जान से आप 2 महीने अपने आप को पूरी तरह से झोंक दीजिए इसके अंदर, क्योंकि दोस्तों ये जो टाइम है दोबारा बार बार नहीं आता है। वैकेंसीज बहुत लंबे टाइम के बाद आती है। फिर वैकेंसी आपके पास में अच्छी खासी है, 14,000 प्लस वैकेंसी आपकी लगभग सारी है technician ग्रेड 4 फर्स्ट की। तो आपके पास में अच्छा खासा मौका है 2024 में technician की जो तैयारी कर रहे हैं भाई लोग उनके लिए। तो सारा कुछ इस वीडियो में वन बाय वन बात करने वाले हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। तो सबसे पहले तो देखिए दोस्तों, जैसा कि यहाँ पे अभी जो नोटिस आया था उसके अंदर आप देख लीजिए, exam date जो है आपकी सी एन दो ओब्लिक दो हज़ार चौबीस technician सोलह बारह से लेकर छब्बीस बारह तक आपके एग्जाम होंगे। 10-11 दिन आपके एग्जाम चलने वाले हैं। इसी दौरान आपके technician ग्रेड फर्स्ट वालों के भी होंगे और technician ग्रेड थर्ड वालों के भी होंगे। 10 दिन पहले आपको जो है बता दिया जाएगा आपकी कौन सी सिटी है। एस सी एस टी वालों के लिए कॉल लेटर यहाँ पे जो रिजर्वेशन के लिए जो होता है जर्नी के लिए, वो भी आपका जारी कर दिया जाएगा। 4 दिन पहले आपके पास जो है कॉल लेटर आपका आ जाएगा कि आपका एग्जाम सेंटर कौन सा है। अब देखिए दोस्तों, आगे अपन बात करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो इसमें आपका ओनली एक ही एग्जाम होगा, सी बी टी वन एग्जाम, और उसके बाद dv और medical. बहुत ही आसान प्रक्रिया है। बाकी जो सारे लगभग एग्जाम है उनमें सी बी टी वन हो रहा है, सी बी टी टू हो रहा है, किसी में साइको हो रहा है, है ना। तो उसमें दो दो तीन तीन एग्जाम सभी एग्जाम में आपको देखने को मिल रहा है। और उसमें भी जैसे आर पी एफ की मैं बात करूँ तो आर पी एफ के अंदर आपको फिजिकल वगैरह देना पड़ेगा बाद में, एग्जाम के बाद में। तो कई सारे लंबे प्रोसेस यहाँ पे हो जाती है। लेकिन technician भर्ती जो है इसका बहुत ही आसान जो है प्रोसेस यहाँ पे रहने वाला है। तो यहाँ से आपको समझ में आएगा सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही आसान है इसका।
आपको syllbus एक बार मैं दिखाता हूँ। उसके अंदर देखिए technician ग्रेड फर्स्ट वालों के लिए यहाँ पे आपका थोड़ा सा वाइड syllbus रहने वाला है, जीके जीएस और आपका जो इसमें बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग का बहुत बड़ा रोल इस बार रहने वाला है। तो बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग पे जो भाई ज़्यादा मेहनत करेगा उसके सिलेक्शन के ज़्यादा चांसेस होंगे, क्योंकि दोस्तों मैथमेटिक्स और रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सभी लोग जो है लगभग कवर कर लेते हैं। और जैसे कि railway की मैथमेटिक्स रीजनिंग की मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं आती है, आप अच्छे से तैयारी करोगे तो इसमें फुल में से फुल फुल मार्क्स भी आप इसमें ला सकते हो। तो 35 मार्क्स की आपकी मैथ रीजनिंग है और 35 की जो आपकी बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग है। तो देखिए बहुत बड़ा रोल है। जीएस का जो है 10 का है और basic computers and application computers का भी बहुत बड़ा रोल इसमें रहने वाला है। तो इन सब्जेक्ट्स को आपको बहुत अच्छे से कवर करना है। जनरल अवेयरनेस में अगर आप थोड़ा कम भी पढ़ोगे, मतलब कुछ चुनिंदा टॉपिक्स आप पढ़ लोगे जैसे संविधान वगैरह है, या फिर जो आपके करंट के कुछ टॉपिक्स पढ़ लोगे, स्पोर्ट्स वगैरह हैं, क्लास संस्कृति, छोटे छोटे टॉपिक, तो वहाँ से आपके यहाँ पे ज़्यादा पढ़ना नहीं, इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। आपको काम करना है मैथ रीजनिंग पे इन तीनों सब्जेक्ट है, और सबसे ज़्यादा आपको बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग पे आपको काम करना होगा, है ना। इसके लिए आपको बहुत अच्छी खासी मेहनत करनी होगी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि जैसे कि नोटिफिकेशन आए काफ़ी टाइम हो गया, तो आप सभी लोगों ने एक दो बार अपने इसके syllbus को रिवाइज वगैरह भी कर लिया होगा, प्रैक्टिस सेट भी लगा रहे होंगे, pyq भी देख रहे होंगे। तो देखिए यहाँ पे जो है आप अगर अभी तक प्रैक्टिस सेट नहीं लगाया तो ये मान के चलिए कि आप जो है गलत दिशा में मेहनत कर रहे हैं। प्रैक्टिस सेट या pyq अगर आप नहीं देख रहे हैं तो आप गलत दिशा में हैं। कई सारे भाई लोग यूँ कहेंगे कि सर हमारा अभी syllbus नहीं हुआ, syllbus कवर होने के बाद में हम प्रैक्टिस और pyq लगाएंगे, तो वो बहुत ही गलत रणनीति है। इस रणनीति से आप इस एग्जाम में success नहीं हो पाओगे। ये मैं अपना जो है खुद का एक्सपीरियंस यहाँ पे आप सभी लोगों के साथ में शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों प्रैक्टिस सेट बहुत ही जरूरी होते हैं। प्रैक्टिस सेट ये दिखाते हैं कि आपकी तैयारी किस डायरेक्शन में चल रही है, कितनी तैयारी हो गई है, कितनी और तैयारी की आपको आवश्यकता है, कौन सा सब्जेक्ट आपके वीक है, है ना। ऐसे जो है आपको सारी कुछ चीज़ें पता लगती रहती है अगर आप प्रैक्टिस सेट साथ साथ में चलते हैं तो। अगर आपका syllbus कवर हो गया है, अगर आपका syllbus कवर नहीं हुआ, दोनों ही भाई लोगों के लिए मैं ध्यान ध्यान से सुनना ये बात बता रहा हूँ, जिनका syllbus नहीं हुआ है तो वो जो है साइड में अपना syllbus कवर करते चले और इधर एक दो सेट, कम से कम एक सेट डेली यहाँ पे प्रैक्टिस सेट जरूर लगा ले, जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं आप technician ग्रेड फर्स्ट की या थर्ड की। और जिनका syllbus कवर हो चुका है तो थोड़ा थोड़ा सा syllbus यहाँ पे रिवाइज करते रहेंगे, कम टाइम लगेगा syllbus रिवाइज होने, और वो जो है दो सेट यहाँ पे आराम से लगा सकते हैं दिन के अंदर। दो सेट लगाओगे, उसका एनालिसिस करोगे, हर क्वेश्चन को डिटेल से देखोगे और ऐसे मतलब बहुत अच्छे तरीके से आप कवर करोगे उन क्वेश्चन को कि आपको एग्जाम देखते हुए ये लगे नहीं कि हम आप एग्जाम दे रहे हो, आपको ये लगे कि हाँ मैं कोई प्रैक्टिस सेट वगैरह या ऐसे ही कर रहा हूँ। तो उस हिसाब से इतना कॉन्फिडेंस अगर आप में आ जाएगा तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे बहुत ईजी वे में हो जाएगा। बाकी इसकी जो मेरिट है अच्छी खासी रहेगी दोस्तों, क्योंकि सीबीटी का एक ही एग्जाम है, जितनी पोस्ट है चौदह हज़ार करीब उतने ही लोगों को पास किया जाएगा। लोको पायलट में पंद्रह अठारह हज़ार के करीब पोस्ट है तो वहाँ पे दो लाख अस्सी हज़ार को सीबीटी वन पास कराया जाएगा, तो वहाँ की कट ऑफ बहुत कम रहेगी। लेकिन इसके अंदर एक ही एग्जाम होगा, कट ऑफ अच्छी खासी यहाँ पे देखने को मिलेगी।
अब देखिए technician ग्रेड थर्ड के अंदर भी आप syllabus देख लिए, इसके अंदर मैथ रीजनिंग का बहुत अच्छा खासा रोल रहने वाला है, है ना, पच्चीस पच्चीस की है, और जनरल साइंस का बहुत तगड़ा बहुत बढ़िया रोल यहाँ पे रहने वाला है। और ये तीन सब्जेक्ट आप कवर करते हो तो आपका काम यहाँ पे आराम से हो जाएगा, है ना। और जनरल अवेयरनेस में वही थोड़ा बहुत आपको करना है, पॉलिटिक्स वगैरह देखना है, तो ये काम आपका हो जाएगा। और यही सेम चीज़ें जो मैंने बताई है प्रैक्टिस सेट वाली, जिनका syllabus नहीं हुआ है वो एक प्रैक्टिस सेट डेली करेंगे, पूरा एनालिसिस करेंगे, जिनका syllabus कवर हो गया थोड़ा थोड़ा रिवाइज करेंगे, और दो प्रैक्टिस सेट या pyq जरूर यहाँ इधर लगाएंगे। अब बात ये निकल के आती है सर प्रैक्टिस और सेट और pyq लगाए किस टाइप के, तो देखिए technician ग्रेड फर्स्ट की जो तैयारी कर रहे हैं वो भाई लोग यहाँ पे प्रैक्टिस वर्क बुक के लिए आप ये बुक लगा सकते हैं। इसमें आपका जो नवीनतम exam pattern है उसके आधार पर बुक तैयार की गई है। बेसिक साइंस इंजीनियरिंग का बहुत बड़ा रोल रहने वाला है। पैंतीस नंबर की आपकी बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग पूछी जाएगी, उसके लिए छोटी सी किताब है किरण पब्लिकेशन की, इसको आप फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको pyq की देखना है technician के पिछले, क्योंकि technician ग्रेड फर्स्ट तो पहली बार आई है, तो ग्रेड थर्ड के आपको pyq के देखने हैं जो कि एलपी और technician के कंबाइंड हुआ करते थे, उनके लिए आप इस बुक को प्रिपेयर कर सकते हैं। छप्पन सेट इसमें रहने वाले हैं। बाकी इसका जो इतना बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, आप चाहो तो देख सकते हो, बाकी आपको ये चीज़ें प्रेफर करनी है। इसके अलावा technician ग्रेड थर्ड की जो तैयारी कर रहे हैं भाई लोग, वो इनको ये बुक्स प्रिपेयर करनी है, क्योंकि उसमें जनरल साइंस ज़्यादा पूछी जा रही है, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग नहीं आ रही, जनरल साइंस आएगी, उसके लिए बुक है। प्रैक्टिस सेट के लिए ये बुक है, प्रैक्टिस वर्क, और pyq आप यहाँ से जाके देख सकते हैं technician ग्रेड थर्ड के। तो ये तीनों बुक जो है इनके लिए technician ग्रेड थर्ड वालों के। अब तीनों बुक में क्या खास बात है मैं आपको वही बताऊंगा। देखिए सबसे पहले मैं आपको एक बुक का जो है ओपन करके बताता हूँ कि इसके अंदर क्या कुछ खास बात है। और ऐसी बुक अगर आपके पास में है तो फिर आपको दूसरी बुक लेने की आवश्यकता नहीं है, या किसी टाइप का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि इन बुक्स में कुछ मेरे को खास लगा इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और technician ग्रेड फर्स्ट वाली बुक जो बुक है, बेसिक साइंस इंजीनियरिंग वाली बुक जो बुक है, इनमें क्या कुछ खास है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। दोस्तों ये बुक जो है technician ग्रेड थर्ड वालों के लिए प्रैक्टिस वर्क बुक है, और इसके अंदर देखिए आपका जो सारा का सारा नवीनतम exam pattern है ये वाला, उसके आधार पे आपको ये तैयार की गई है। और इसमें पच्चीस सेट आपको मिलने वाले हैं। देखिए पच्चीस सेट है, और देखिए पहले आपका सेट रहेगा, सारा जो एग्जाम में आता है आएगा वैसा का वैसा सेट है। बहुत चुनिंदा क्वेश्चन इसमें उठाए गए हैं, शानदार शानदार क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। ऐसा नहीं कि बहुत ईजी पेपर बना दिया गया। आप इस पेपर को देखोगे वो आपको लगेगा कि वास्तव में एग्जाम वाला पेपर ही जो है उसी टाइप का पेपर यहाँ पे बनाया गया है, है ना। इसको देखिए यहाँ पे सारे बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको ये सारा कवर होने के बाद में आपको यहाँ सारे शॉर्ट में इनका जो है आंसर दिए रहेंगे, और इसके बाद में हर क्वेश्चन का डिटेल से एक्सप्लेन दिया हुआ है। अगर किसी क्वेश्चन में आप अटकते हो तो यहाँ से डिटेल एक्सप्लेनेशन दे के उसको आप कवर कर सकते हो। देखिए ये जो है एक पेपर है, एक पेपर सेट है। इस पेपर सेट को मैं टेलीग्राम ग्रुप में भेज दूंगा, वहाँ से हमारे टेलीग्राम ग्रुप लिंक में दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये देखिए technician ग्रेड थर्ड वालों का पेपर मैंने आपको दिखाया है, ऐसा ऐसा ही technician ग्रेड फर्स्ट वालों का है। ये देखिए यही technician ग्रेड फर्स्ट वालों का है, और इसमें भी जो आपका नवीनतम exam pattern है उसके आधार पर पेपर बनाया गया है। इसमें भी सेम वही चीज़ें हैं, आपको जो है आपके पास में यहाँ बीस सेट मिलने वाले हैं, सबका पहले अच्छे अच्छे क्वेश्चन दिए हुए हैं, उसका फिर डिटेल से एक्सप्लेनेशन हर क्वेश्चन का यहाँ पे मिलने वाला है। तो बहुत ही शानदार एक तरीके से है। और इस टाइप की बुक्स अगर आपके पास में अवेलेबल है फिर आपको ये बुक्स खरीदने की आवश्यकता नहीं है, है ना। ये सब चीज़ें अगर आपके पास जो बुक है उसमें है तो, नहीं अन्यथा ये छोटी छोटी बुक्स है, इनको आप प्रेफर करके एग्जाम टाइम में इनकी प्रैक्टिस आपको करनी चाहिए। जितने pyq जितने प्रैक्टिस सेट निकाल सकते हैं निकालिए, जितना बुक्स को रगड़ सकते हो उतना रगड़िए।
इसके अलावा technician ग्रेड थर्ड वाले भाई भाई लोग जो है देखिए उसमें आपको साइंस जो है नॉर्मल उसका चालीस नंबर की आने वाली है। तो इस बुक में आपको सारे के सारे आज तक एग्जाम हुए उनके सबके pyq मिलने वाले हैं। देखिए कितने सारे सेट इसमें रहने वाले हैं, दो सौ करीब 255 के करीब सेट इसमें है। देखिए 255 सेट इसमें है जीडीसी सहित। और पहले जो है आपको देखिए हर पेपर का सेट वाइज जो यहाँ पे, जैसे कि एलपी का technician का नौ आठ दो हज़ार अठारह का जो क्वेश्चन हुए थे उसमें साइंस के जो क्वेश्चन आए वो एक जगह आपको मिलने वाले हैं। फिर हर क्वेश्चन का डिटेल से एक्सप्लेनेशन मिलने वाला है। ऐसे ही हर एग्जाम के आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। दो सौ पचपन सेट है। तो इसमें ये बुक्स बहुत ही अच्छी खासी है, इनको आप प्रेफर कर सकते हैं। सभी बुक्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दिया है, ऑफलाइन ऑनलाइन किसी माध्यम से बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों ये बुक्स ऐसी अगर आपके पास में अवेलेबल है किसी भी पब्लिकेशन की तो आपको दूसरी लेने की आवश्यकता नहीं है। तो ये थी दोस्तों छोटी जानकारी, आप जानकारी आपको अच्छी लगेगी। वीडियो आपको अच्छा लगे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें। Thank you.